आखों की रोशनी कम होने के पीछे मुतिया बिंद होना बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि अगर आगर आप समय रहते इसका इलाद न कराएं तो आखों की रोशनी जाने का खतरा भी रहता है अक्सर लोग मुतिया बिंद से निजात पाने के लिए आखों का उपरेशन करा लेते हैं लेकिन हाल ही में एक सोध से पता चला है कि विटिमिन C का सेवन मुतिया बिंद की समस्या से रहत दिलाता है जिया एक ये सिर्फ सर्दी जुखाम में ही नहीं रहा देता बलकि नजर के लिहास से भी काफी मददकार है दरसली सोध का नेत्रत्व जिस डॉक्टर ने क्या उनका नाम था क्रिश्टोफर हेवन जिन्होंने अप्था मोलाजी नामाग पत्रिका में प्रकासित एक अप्रेश विध्यप्ति में कहा है कि हाला कि हम पूर्ण रूप से मोध्याबिंद के वैकास से बचाव नहीं कर सकते लेकिन विटमिन सी के सेवन से हम इसे कुछ हाथ तक रूपने में सच्छम हो सकते हैं पूरे विश्व भर में ये समस्या है उन्होंने कहा कि मूधियबिंद स्वाभाविक रूप से उमर के साथ होता है और इससे आखों के लिंस धुंदली होने शुरू हो जाती है मुद्य बिंद को हाला कि हटाया जा सकता है लेकिन ये विस भर के लोगों में द्रिश्टी हींता का प्रमुक कारण है आपको बता दें बिटीन की एक हदार महिलाओं पर किये गए सूध में पता चला है कि अपने आहार में उच मातरा में विटमिन सी का सेवन करने वाली महिलाओं में दस वर्सों तक मुद्य बिंद का एक तिहाई जोखिम कम होता है ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि खान पान का भी ध्यान रखना ज़रूरी है सोथ करताओं ने बताया और उन्होंने पाया भी कि यह एक पूरक के रूप में है विटमिन सी के सेवन सेज का खत्रा काम नहीं होता इसमें यह भी पता चला है कि मुद्य बिंद के विकास और गंभीरता में आहार और जीवन शैली अनुवांशकी की तोलना में अधिक महत्पूर्ण भूमी का निभा सकते हैं ऐसे में यह भी समझना होगा कि सिर्फ बिटमिन सी से ही नहीं बलकि आपको अपने आहार और खान पान पर भी विश्य ध्यान देना होगा ताकि आप मुधिया बिंद की समस्या को बढ़ने ना दे और अगर आपको नहीं है तो आप सुरक्षित रहें चूरन है टक्सक्रिप बूत